हेलो गाइस, तो बात करने वाले टेरा क्लासिक कॉइन के अपडेट्स के बारे में। काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आई गाइस। यहाँ पे बाइनेंस ने 1.2% का Burn टैक्स मैकेनिज्म जो यहाँ पे अपने ऑन चेन एक्सचेंज में इंप्लीमेंट करने वाले थे उनको गाइस यहाँ पे रोक दिया गया है। एम ए सेशन में गाइस यहाँ पे बताया गया क्यों ऐसा किया गाइस, क्योंकि उन्होंने बताया कि ये फिजिबल नहीं है। बेसिकली गाइस ये बता रहे हैं कि अगर ये 1.2% का Burn टैक्स मैकेनिज्म अपने एक्सचेंज में इंप्लीमेंट कर देंगे तो गाइस इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम डाउन हो जाएगा, क्योंकि लोग इनके एक्सचेंज से बाई नहीं करेंगे luna classic, जो कि गाइस ये नहीं चाहते। ये बोल रहे हैं गाइस पहले सभी दूसरे एक्सचेंजेस अगर कर देंगे 1.2% का Burn टैक्स इंप्लीमेंट अपने एक्सचेंजेस में, उसके बाद गाइस मैं करूंगा। तो गाइस इसके बाद यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा केओस हो गया था। उसके बाद इन्होंने आंसर दिया है कि एक और ऑप्शन ये भी है कि गाइस ये यहाँ पे another option is to implement a trading feature to let user opt in for 1.2% trading fee themselves for burn. Basically बताया गया है गाइस कि फिर से एक वोटिंग कराया जाए जहाँ पे जो भी यूजर अपने मर्जी से 1.2% का टैक्स फी ट्रेडिंग फी में देना चाहता है उसी को गाइस ये बर्निंग करेंगे। तो यहाँ पे ऐसा चीज़ चल रही है। इसी से गाइज यहाँ पे मार्केट में थोड़ा सा प्राइस में आपको फॉल देखने को मिलेगा। यहाँ पे टू फोर की सीरीज में टेरा क्लासिक आ चुका है, एक अच्छा खासा गाइस फॉल देखने को मिला। लेकिन सबसे अच्छी बात है यहाँ पे ट्रेडिंग वॉल्यूम में आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि लोग अभी यहाँ पे बाय कर रहे हैं, क्योंकि अच्छा खासा यहाँ पे एक सपोर्ट लेके गाइस यहाँ पे टेरा क्लासिक मार्केट में पंप किया है, जो कि गाइस अगर इसका सपोर्ट देखोगे तो ऑलमोस्ट जो zero point three zero two one double six nine से लेकर के guys zero point three zero double two four one zero तक गाइस इसका सपोर्ट लेवल है टेरा क्लासिक का। इस लेवल पे गाइस आके यहाँ पर रीटेस्ट किया तो गाइस काफी अच्छा यहाँ पे सपोर्ट लेवल है। अगर गाइस बिटकॉइन यहाँ पे एक अच्छा परफॉर्म करती है तो यहाँ से एक अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिलेगा। बाकी गाइस ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस है नहीं। अगली अपडेट की बात करें तो यहाँ पे टेरा क्लासिक से निकल के आ रही है। तो अब यहाँ पे देखोगे तो टोटल सप्लाई यहाँ पे जो बर्निंग हुई गाइस वो ऑलमोस्ट से three forty two, three fifty two million की गाइस बर्निंग हो चुकी है। नीचे आओगे तो यहाँ पे टोटल यूएसडीटी सप्लाई में ऑलमोस्ट 75,356 की बर्निंग हो चुकी है। टोटल सप्लाई पता है आपको 6.9 ट्रिलियन है, सर्कुलेटिंग 6.5 ट्रिलियन है। अगली बात करें तो गाइस यहाँ पे जो Burn टैक्स मैकेनिज्म से जितना टोटल बर्निंग हुई है उसकी अगर बर्निंग की बात करें तो यहाँ पे देख लो ऑलमोस्ट 772 मिलियंस की यहाँ पे बर्निंग की गई है। तो गाइस कहीं ना कहीं बर्निंग अच्छा से हो रहा है, लेकिन गाइस यहाँ पे जब तक बाइनेंस सपोर्ट नहीं करेंगे तब शायद 4 से 5 साल भी लग सकता है इसका सप्लाई को रिड्यूस होने में। बाकी कम्युनिटी की तरफ से काफ़ी ज़्यादा हेल्प, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट की जा रही है। जैसे ल्यूनेटिक्स टोकन है, बताया है कि 30 million Luna, Luna classic coin को Burn कर चुके हैं। Thank you Lunatic token, reward 4% on Luna, 2% option 1 validator देख सकते हो गाइज, और यहाँ पे ट्रांजेक्शन डिटेल्स देख सकते हो। बाकी गाइज आपको इतने बताना चाहता हूँ, जैसे ये न्यूज़ मार्केट में फैली जहाँ पे CZ बाइनेंस ने बताया कि सपोर्ट नहीं करेंगे अपने एक्सचेंज में, उसी टाइम गाइज यहाँ पे जो, जो प्राइस थी luna classic का काफ़ी अच्छा यहाँ पे फॉल देखने को मिला।
और गाइस आपको बता देना चाहता हूँ आरएसआई जो है ऑलमोस्ट 27 चला गया। 27 आरएसआई जाने का मतलब है गाइस कि यहाँ पे काफ़ी ह्यूज अमाउंट में ओवर सोल्ड होने लग गया टेरा क्लासिक कॉइन। और उसके बाद गाइस फिर ये इंडिकेटर जो 27 से गाइस 24 25 में आ गया, मतलब अब स्टेबिलिटी मेंटेन हो चुकी है। तो बेसिकली गाइस प्राइस यहाँ से आपको कम दिनों नहीं मिलेगी, हालांकि मार्केट का जो सेंटीमेंट होगा उससे और भी प्राइस देखने को डाउन मिल सकती है। यही थी गाइस मेरे ओपिनियन। आपको क्या लगता है बाइनेंस को क्या करना चाहिए जरूर कमेंट में शेयर करके बताना। वीडियो तक तक गाइस वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, till then take care and good bye.